आप देख रहे हैं MNS NEWS, सच जरूरी है।
नमस्कार, MNS NEWSLIVE में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अर्शी अंसारी। आइए देखते हैं देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें। इससे पहले एक नजर हेडलाइंस पर। अब छेड़ोगे तो छोड़ेंगे नहीं, सीएम धामी की संपत्ति से हो हल्द्वानी के नुकसान की भरपाई। हल्द्वानी हिंसा के तीसरे दिन भी छाया शहर में सन्नाटा। हल्द्वानी में स्थिति सामान्य, कई इलाकों से कर्फ्यू हटा, 5000 लोगों पर केस दर्ज। आइए देखते हैं खबरें विस्तार से। अब छेड़ोगे तो छोड़ेंगे नहीं, सीएम धामी की संपत्ति से हो हल्द्वानी के नुकसान की भरपाई। जी हाँ, बरेली में आईएमसी यानी एतिहाद ए मिल्लत काउंसिलिंग प्रमुख मौलाना तौकीर रजा खान ने कहा है कि जुल्म और ज्यादती की हद हो गई है। अगर हुकूमत दंगा फसाद कराना चाहती है तो हम तैयार हैं। शुक्रवार को बिहारीपुर करोलान स्थित संगठन के एक पदाधिकारी के आवास पर मौलाना मीडिया से रूबरू हुए। उन्होंने कहा कि हम बहुत छेड़े गए हैं, अब छेड़ोगे तो छोड़ेंगे नहीं। उन्होंने विश्व हिंदू परिषद और बजरंग दल पर पाबंदी लगाने की मांग भी की है। मौलाना ने कहा है कि प्रदर्शन में आ रहे उनके समर्थक को जगह-जगह रोका गया, उनके खौफ पैदा करने की कोशिश की गई। यह जुल्म और ज्यादती है। हम गिरफ्तारी का ऐलान कर हुकूमत को ये दिखाना चाहते थे कि हमें परेशान ना करो, हमारे सब्र का अलावा फटेगा तो ठीक नहीं होगा। यह प्रदर्शन भी इसलिए था कि प्रेशर कुकर की तरह जो गैस भर चुकी है उसी बाईपास कर दिया जाए। हमने सेफ्टी वॉल्व का काम किया है क्योंकि हम अमन चाहते हैं। मौलाना ने कहा कि मुसलमानों से नफरत क्यों करते हो, हिंदुस्तान के रग में मुसलमान बसा हुआ है। जी हाँ, नसों से खून चीख दोगे तो बचेगा क्या। उन्होंने मुफ्त सलमान अजहरी को रिहा करने की मांग भी उठाई है। धामी की संपत्ति से हो हल्द्वानी के नुकसान की भरपाई। जी हाँ, मौलाना ने कहा कि उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने देखा कि मुख्यमंत्री रहते नरेंद्र सिंह मोदी ने गुजरात में दंगा कराया, वो प्रधानमंत्री बन गए। इसीलिए धामी भी सोच रहे हैं कि वह भी प्रधानमंत्री बन जाए। वहां जिस लोगों का नुकसान हुआ है उसकी भरपाई धामी की संपत्ति से की जाए। सुप्रीम कोर्ट को बुलडोजर के खिलाफ स्वतः संज्ञान लेना चाहिए। जी हाँ, देश में अमन बनाए रखना है तो बुलडोजर को रोकना जरूरी है। आस्था है तो मानसरोवर को चीन से कराए आजाद, मौलाना। जी हाँ, मौलाना तौकीर ने कहा कि प्रशासन हुकूमत के दबाव में काम कर रहा है। बाबरी मस्जिद में फैसला आस्था के आधार पर दिया गया। ज्ञानवापी में पूजा की इजाजत दी गई। आस्था की बात है तो हम ज्ञानवापी मस्जिद, मथुरा की ईदगाह सब देने के लिए तैयार है, लेकिन पहले मानसरोवर को चीन से आजाद कराया जाए। वही वह पहले भी भारत का ही हिस्सा था, हम भी साथ चलने के लिए तैयार है। जारी रहेगा आंदोलन। जी हाँ, मौलाना ने कहा कि बेईमानी के खिलाफ न्याय मिलने तक हमारा आंदोलन जारी रहेगा। अब ये पूरे हिंदुस्तान में होगा। कमजोर समझकर हमें नुकसान न पहुंचाया जाए, हम इसका मुकाबला करेंगे। बढ़ते अगली खबर की ओर। हल्द्वानी हिंसा के तीसरे दिन भी छाया शहर में सन्नाटा। जी हाँ, उत्तराखंड के हल्द्वानी शहर में बीते गुरुवार को हिंसा के बाद आज भी पूरे शहर में तनाव का माहौल है। इसके कारण एहतियात के दौरान पर शनिवार यानी आज भी इंटरनेट सेवा बंद रखी गई है। शहर में लगे कर्फ्यू में अभी कोई छूट नहीं दी गई है। हिंसा के तीसरे दिन स्कूल, कॉलेज और बाजार तीसरे दिन भी पूरी तरह बंद रखा गया है। पूरे सन्नाटा पसरा हुआ है। उपद्रव का लेकर हल्द्वानी पुलिस अज्ञात लोगों के खिलाफ मामला दर्ज करेगी। विरोध करने वालों की फुटेज की एकत्रित की जा रही है। पूरे इलाकों को पांच सुपर जोन में बांटा गया है और सात मजिस्ट्रेट तैनात किए गए हैं। कुमाऊं जोन के सभी पुलिस थानों की फोर्स और अधिकारियों ने हल्द्वानी में डेरा डाला हुआ है। जी हाँ, पुलिस थाने के आसपास की पूरी सफाई कर दी गई है। वनभूलपुरा थाना में दोबारा कामकाज शुरू हो गया है। पुलिस थाने से 200 मीटर दूर मीडिया को रखा गया है। हल्द्वानी हिंसा मामले में अब तक पांच उपद्रवियों को गिरफ्तार किया गया है, जबकि 50 के करीब लोगों को हिरासत में ले लिया गया है। पुलिस के मुताबिक जिन लोगों को हिरासत में लिया गया है उनकी लोकेशन हिंसा वाली जगह थी या नहीं, इसकी जांच की जा रही है। साथ ही साथ ये पता लगाया जा रहा है कि उनकी इस मामले में क्या भूमिका रही है, जिसके बाद जल्द ही गिरफ्तारी के आंकड़ों में इजाफा होगा। हल्द्वानी के वनभूलपुरा में क्षेत्र में बीते गुरुवार को अवैध मदरसा तोड़े जाने की कार्रवाई के दौरान भड़की हिंसा में छह दंगाइयों की मौत हो गई है, जबकि हालात पर काबू पाने के लिए क्षेत्र में कर्फ्यू दूसरे दिन भी लागू रहा है। अधिकारियों ने यहां बताया है कि दंगाइयों को देखते ही गोली मारने के आदेश भी दिए गए हैं। घटना के लिए जिम्मेदार चार लोगों को गिरफ्तार किया गया है। बढ़ते अगली खबर की ओर। हल्द्वानी में स्थिति सामान्य, कई इलाकों से कर्फ्यू हटा, 5000 लोगों पर केस दर्ज। उत्तराखंड के हल्द्वानी में स्थिति लगातार सामान्य हो रही है। राज्य के ADG law and order AP Anshuman ने जानकारी दी है कि हल्द्वानी में स्थिति सामान्य है और कई इलाकों से कर्फ्यू हटा दिया गया है। फिलहाल वनभूलपुरा क्षेत्र में कर्फ्यू जारी है। उन्होंने बताया कि तीन एफआईआर दर्ज की गई है और पांच अपराधियों को गिरफ्तार किया जा चुका है। साथ ही सीसीटीवी फुटेज की जांच के बाद कार्रवाई जारी है। उन्होंने कहा है कि हल्द्वानी हिंसा के दौरान पांच लोगों की मौत हो गई है और दो लोग गंभीर रूप से घायल हो गए हैं। कई पुलिस अधिकारी घायल हो गए। इधर हल्द्वानी हिंसा पर एसएसपी नैनीताल पीएन मीना ने कहा है कि पुलिस ने 19 नामजद और 5000 अज्ञात लोगों के खिलाफ मामला दर्ज कर उनकी गिरफ्तारी शुरू कर दी है। कई लोगों को हिरासत में लिया गया है और उपद्रवियों की पहचान कर उनकी तलाश की जा रही है। इसी तरह के दिन भर की तमाम बड़ी खबरों से फिर कराओगे आपका रूबरू। तब तक के देखते रहिए एमएनएस न्यूज नेटवर्क। मेरे साथ या नरेश अंसारी के साथ। नमस्कार।
ये है एमएनएस न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं एमएनएस न्यूज।